हेलो एवरीवन, मैं हूं kiran shahpuri और ये है आप लोगों के लिए कमिंग वीक का Saptahik Rashifal. ये ट्वेंटियथ दिसंबर से लेकर ट्वेंटी सिक्स दिसंबर तक की आपकी टैरो रीडिंग्स हैं, टैरो प्रेडिक्शंस हैं। और सबसे पहले अगर अभी तक आपने इस चैनल को नहीं सब्सक्राइब किया तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। इसके साथ साथ अगर आप डेली टैरो रीडिंग में इंटरेस्टेड हैं तो आप मेरा इंस्टा पेज भी विजिट कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और दूसरी बात, इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं। Sun sign, moon sign, ascendant या फिर नाम के हिसाब से भी राशियां होती हैं, उसके अकॉर्डिंग भी आप इस रीडिंग को देख सकते हैं। और अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं आपको यही कहूँगी कि जिस साइन को आप अभी तक फॉलो करते आ रहे हैं या फिर जिस साइन के हिसाब से आप अभी तक अपनी रीडिंग्स को देखते आ रहे हैं, सुनते आ रहे हैं, आप उसी साइन को फॉलो करें। तो चलिए जी शुरू करते हैं कमिंग वीक का Saptahik Rashifal. तो चलिए Sagittarius आप लोगों के लिए देखें कि कमिंग वीक क्या लेकर आ रहा है, क्या एनर्जीज हैं। तो आप लोगों के लिए प्रोफेशनल फ्रंट के लिए कार्ड्स हैं the star and the waiting game. और देखिए स्टार का कार्ड कहीं होप की बात करता है, उम्मीद की बात करता है, पॉजिटिविटी की बात करता है, क्लैरिटी की बात करता है और कुछ ऐसा ही इन जनरल या फिर स्पेसिफिकली आपके प्रोफेशनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। तो देखिए ओवरऑल के लिए अगर हम देखें तो फिर से स्टार का कार्ड कहता है पीछे किसी भी चीज़ को लेकर अगर आपने उम्मीद खोई, आप थोड़ा सा नेगेटिव हुए, तो इस वीक कहीं देखिए वो उम्मीद आपकी जागती हुई दिख रही है, कहीं एक पॉजिटिव फ्रेम ऑफ माइंड रहता हुआ दिख रहा है। और पीछे किसी भी चीज़ को लेकर अगर आपने डायरेक्शनलेस भी महसूस किया, जहाँ पे आपको नहीं समझ में आए कि भाई अब आप इस चीज़ में क्या करें, कैसे इस चीज़ को डील करें, उसी से ही रिलेटेड या फिर अदरवाइज़ भी एक डायरेक्शन आपको दिखती हुई दिख रही है। और देखिए फिर से मैं कहूँगी कि एक क्लैरिटी रह रही है और बहुत अच्छा भी आप चीज़ों को लेकर महसूस करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए स्टार, जैसे कि बोलते हैं ना कि एक you know star आप किसी चीज़ में बन गए हैं, उस तरीके की एनर्जीज़ की भी बात करता है, यानी कि एक एप्रिसिएशन, एक रिकग्निशन भी आपको लोगों से आपके काम के लिए मिलती हुई दिख रही है। और देखिए नीचे द वेटिंग गेम का कार्ड कहता है कि किसी चीज़ का इंतज़ार, किसी चीज़ का वेट आपके मन में चल रहा है। और देखिए ये वेटिंग गेम सबके लिए डिफ़र कर सकता है। कुछ लोगों के लिए नई जॉब हो सकती है, नई जगह हो सकती है, नया प्रोजेक्ट, नई टीम हो सकती है। और फिर से मैं कहूँगी कि कोई भी चीज़ हो सकती है जिसका एक वेट, जिसका एक इंतज़ार मन ही मन आप करते हुए दिख रहे हैं। और देखिए पर्सनल फ्रंट के लिए आप लोगों के लिए four of wands, एंड पेशेंस के कार्ड्स हैं। और देखिए फोर ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहीं फन, मज़ा, मस्ती रिप्रेजेंट करता है, सेलिब्रेशन, गेट टुगेदर, रीयूनियन की भी बात करता है, एक एक्साइटमेंट, एक एंथुजियाज्म की भी बात करता है और कुछ ऐसा ही स्पेसिफिकली आपके पर्सनल फ्रंट में रहता हुआ दिख रहा है। और देखिए इस कार्ड को भी अगर आप देख पा रहे हैं तो दो लोग डांस कर रहे हैं, अगेन फन, मज़ा, मस्ती कर रहे हैं। और देखिए ये कार्ड कहीं पॉजिटिव चेंजेस की भी बात करता है, तो हो सकता है कि पर्सनल फ्रंट में change of place, change of residence या फिर किसी भी तरीके के पॉजिटिव चेंजेस आ रहे हैं और देखिए इन्हीं को ही आप इंजॉय कर रहे हैं या फिर इन जनरल भी आप ज़्यादा लोगों से कनेक्ट कर रहे हैं, ज़्यादा लोगों से बात कर रहे हैं, आप सोशलाइज कर रहे हैं, आप मिल के कोई इवेंट प्लान कर रहे हैं या फिर मिल के कोई काम करना चाह रहे हैं। और कुछ लोगों के लिए लिटरली देखिए सेलिब्रेशन, गेट टुगेदर, रीयूनियन भी इस वीक में रह सकती है। और देखिए सरफेस लेवल पे अगेन बहुत एक एक्टिव एनर्जीज दिख रही हैं, लेकिन डीपर लेवल के लिए पेशेंस का कार्ड कहता है या तो you know एक एक्टिव एनर्जीज होने के बावजूद भी मन ही मन आप बहुत सब्र, बहुत पेशेंस के साथ चीज़ों को डील कर रहे हैं, या फिर देखिए कार्ड्स की तरफ से आप लोगों के लिए एडवाइस हो सकती है कि आप इतना ज़्यादा चीज़ों को लेकर एंथुजियास्टिक ना हो कि आप इम्पल्सिव हो जाएं या फिर थोड़ी सी जल्दबाजी किसी चीज़ को लेकर आप करें। तो देखिए नटशेल में एंथुजियाज़म बहुत अच्छी बात होती है, लेकिन साथ ही साथ एक ग्राउंडिंग एनर्जीज़ में भी हमें रहना चाहिए। और देखिए इस कार्ड को भी अगर आप देख पा रहे हैं तो ये फिगर एक पौधा you know plant कर रही हैं और पौधा भी कहीं ग्राउंडिंग की बात करता है। और देखिए बहुत सारे Sagittarius के लिए हो सकता है कि आप ऐसी एनर्जीज़ में हैं जो नहीं हैं, उनके लिए मैसेज है। और देखिए यहाँ पे दोनों ही फ्रंट्स के लिए वेटिंग गेम एंड पेशेंस के कार्ड्स कहते हैं कि किसी चीज़ को लेकर एक इंतज़ार है या फिर बहुत ज़्यादा किसी चीज़ को लेकर एक सब्र रखने की ज़रूरत है या फिर आप बहुत सब्र किसी चीज़ के लिए रख रहे हैं। एंड गाइडेंस से आप लोगों के लिए शर्लिन मास्टर का कार्ड है और ये कार्ड कहता है be graceful in movement and action. तो देखिए जो भी आप लोगों के लिए इस वीक के कार्ड्स हैं, कहीं ये कार्ड इन सब चीज़ों को सम अप करता है। और देखिए एक कोटेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं आप इस कार्ड को समझाऊं तो ये कार्ड कहता है slow and steady wins the race. जितना आप you know consistency के साथ, मॉडरेट पेस के साथ अपने गोल, अपने मकसद को परस्यू करेंगे, उतना ही आपके सक्सेस के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। और देखिए बचपन में हमने ये कहानी खरगोश और कछुए की सुनी भी है और उसमें हमने देखा भी है कि खरगोश इतनी स्पीड से दौड़ने के बावजूद हार जाता है और कछुआ इतना स्लो होने के बाद भी रेस जीत जाता है। तो फिर से देखिए स्लो एंड स्टडी ही आप अपने गोल को, अपने मकसद को परस्यू करें।
एंड Astrology से आप लोगों के लिए मरकुरी ग्रह का कार्ड है और इसके हिसाब से ग्रीन कलर इस वीक आप लोगों के लिए लकी रह सकता है एंड सिग्निफिकेंट डे आप लोगों के लिए होगा वेडनेसडे। तो ये था Sagittarius आप लोगों के लिए कमिंग वीक का साप्ताहिक राशिफल। और नीचे मुझे कमेंट सेक्शन पे ज़रूर बताएं कि ये कितना आपके साथ रेजोनेट किया, कितना आप कनेक्ट कर पाए।